तो दोस्तों, जैसे कि हम जानते हैं, Diabetes के तीन मुख्य प्रकार होते हैं, टाइप वन, टाइप टू और जेस्टेशनल। तो आज हम बात करेंगे gestational diabetes की, जो pregnancy के वक्त होती है। आमतौर पे ये उन महिलाओं में पाई जाती है जिन्हें pregnancy के पहले Diabetes नहीं होती है, बट pregnancy के दौरान ये विकसित होती जाती है, जिसे हम gestational diabetes कहते हैं। अन्य Diabetes के प्रकार की तरह ही इस Diabetes में भी हमारे बॉडी के जो सेल्स होते हैं, हमारे ब्लड में मौजूद शुगर लेवल्स को ठीक से एब्जॉर्ब नहीं कर पाते हैं, जिसकी वजह से हमारे ब्लड के शुगर लेवल्स बढ़ने लगते हैं और शरीर में Diabetes शुरू हो जाती है। अगर ये Diabetes pregnancy में हुई होती है तो ये चांसेस बहुत अच्छे होते हैं कि pregnancy के बाद ये अपने आप नॉर्मल हो सकती है। पर ऐसा भी देखा गया है कि Diabetes जब pregnancy के दौरान होती है तो उन महिलाओं में Diabetes टाइप टू बाद के टाइम में होने का खतरा बढ़ सकता है। इसीलिए ये बहुत ज़रूरी है कि नियमित रूप से हमें हमारे ब्लड शुगर लेवल्स जांच करते रहने चाहिए। अब Diabetes में हम नॉर्मल शुगर लेवल्स किसे कहते हैं? सो, अगर हमारा fasting blood sugar level 95 milligram पर डेसीलीटर के नीचे होता है सो ये नॉर्मल कहा जाता है। खाने के एक घंटे बाद अगर हम शुगर नापते हैं और वो 140 मिलीग्राम होती है तो नॉर्मल होती है, और खाने के दो घंटे बाद अगर 120 मिलीग्राम के नीचे हो तो नॉर्मल होती है। ये हम देखते हैं pregnancy के दौरान। आमतौर पर pregnancy के दौरान 24 टू 28 वीक्स के बीच में डॉक्टर्स हमें रेगुलर चेकअप में Diabetes भी चेक करने की सलाह देते हैं। अगर कुछ लक्षण पहले दिखे तो पहले, अदरवाइज रूटीन चेकअप में Diabetes भी चेक की जाती है। pregnancy के दौरान अगर Diabetes को समय से कंट्रोल नहीं किया जाता है तो इसका असर होने वाले शिशु और माँ दोनों पर दिखाई देता है। इसीलिए बहुत ज़रूरी है कि जैसे ही Diabetes डिटेक्ट हो, इसकी ट्रीटमेंट जल्द से जल्द शुरू की जाए, जल्द से जल्द शुगर लेवल्स को कंट्रोल किया जाए, जिससे होने वाले बच्चे पर और माँ पर इसके बुरा असर ना पड़े। कई बार देखा गया है कि सिम्टम्स तो हमें दिखाई नहीं देते हैं या आम तौर पर कुछ लक्षण नहीं होते हैं, पर अगर किसी भी महिला को कुछ कॉमन Diabetes के लक्षण जैसे अधिक प्यास लगना, अधिक भूख लगना या बार-बार पेशाब आना, ऐसा कुछ होता है तो बहुत ज़रूरी है कि आप ये सारी बातें अपने डॉक्टर से कहें और अपने ब्लड शुगर लेवल्स को जांच लें। यूजुअली अगर हम देखें तो pregnancy के दौरान Diabetes होने का जो खतरा होता है ये होता है क्योंकि हमारे बॉडी में जो pregnancy के दौरान हार्मोनल चेंजेस होते हैं उससे वज़न भी बढ़ता है और मोटापे से शुगर लेवल बढ़ने का खतरा बढ़ जाता है। इसीलिए pregnancy के दौरान वेट कंट्रोल में रखना, आहार नियंत्रित लेना, ज़्यादा मीठा नहीं खाना, ये सब चीज़ों का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। अब अगर हम देखें तो शुगर लेवल्स अगर ठीक से कंट्रोल नहीं हो तो इसके कॉम्प्लिकेशंस हमें माँ और होने वाले बच्चे इन दोनों के हेल्थ पर दिखाई देते हैं। जैसे कि वज़न बहुत ज़्यादा होना, अगर शुगर लेवल्स टाइम पर कंट्रोल नहीं किए जाते हैं तो जो बच्चा होने वाला होता है उसका वज़न कई बार अधिक हो सकता है। इसकी वजह से होने वाले बच्चों में कॉम्प्लिकेशंस जैसे कॉर्ड का गले में फंस जाना या pregnancy के दौरान, नॉर्मल डिलीवरी के दौरान उसे चोट लगना, इसकी संभावना ज़्यादा बढ़ सकती है। प्री टर्म लेबर, अगर कॉम्प्लिकेशंस होते हैं तो कई बार pregnancy पहले, जिसे हम प्री टर्म डिलीवरी कहते हैं, वो हमें करनी पड़ती है। यूजुअली प्री टर्म डिलीवरी में सिजेरियन सेक्शन की संभावना बढ़ जाती है और सिजेरियन सेक्शन के थ्रू बच्चा पैदा किया जाता है। बच्चे का वज़न ज़्यादा है या वो समय से पहले पैदा हो चुका हो तो उनमें कई बार ब्रीदिंग इश्यूज़ आ सकते हैं, जिसे हम रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम कहते हैं, और बच्चे के लिए उसकी ट्रीटमेंट शुरू की जाती है। कई बार जब होने वाली माँ में शुगर लेवल्स बहुत ज़्यादा होते हैं तो डिलीवरी के बाद बच्चे के बॉडी के शुगर लेवल्स एकदम से कम हो जाते हैं, जिस वजह से शिवरिंग या बच्चे का कांपना, राइगर शुरू हो सकता है और ऐसे में बच्चे को ग्लूकोज वाला सलाइन शुरू किया जाता है। सो, कई कॉम्प्लिकेशंस होते हैं बच्चे में अगर हम pregnancy के दौरान शुगर लेवल्स ठीक से कंट्रोल नहीं कर पाए। जेस्टेशनल pregnancy में कई बार जिन बच्चों की माँ को pregnancy के दौरान Diabetes होती है, ऐसे बच्चों में ओबेसिटी यानी मोटापा का खतरा अधिक बढ़ जाता है पैदा होने के बाद, और ऐसे बच्चों में टाइप टू Diabetes आगे चल के होने का खतरा भी बढ़ जाता है। कई बार हम स्टिल बर्थ जैसे कॉम्प्लिकेशंस भी देखते हैं, जिसमें बच्चा या तो पेट के अंदर ही या पैदा होने के तुरंत बाद नहीं जी सकता या नहीं रह पाता है, क्योंकि बॉडी के हाई शुगर लेवल्स की वजह से वो सर्वाइव नहीं कर पाता। इसीलिए बहुत ज़रूरी है कि शुगर लेवल्स डिटेक्ट होते ही उसकी ट्रीटमेंट करें और शुगर लेवल्स को ठीक से नियंत्रित रखें। जैसे बच्चे में शुगर्स के कॉम्प्लिकेशंस दिखते हैं, उसी तरह गर्भवती महिला जिसे gestational diabetes होती है, उनमें भी शुगर हाई शुगर लेवल्स के कॉम्प्लिकेशंस दिखाई देते हैं। प्री एक्लेम्पसिया एक ऐसी कंडीशन है जिसमें हाई ब्लड शुगर लेवल के साथ साथ हाई ब्लड प्रेशर होने की भी संभावना काफ़ी बढ़ जाती है और जिस वजह से भी सिजेरियन सेक्शन करने की आवश्यकता पड़ सकती है। ऐसी महिलाएं जिन्हें pregnancy के वक्त Diabetes होती है, और डिलीवरी के बाद उनकी शुगर लेवल्स नॉर्मल हो जाती है तो ऐसे में कई बार आगे चल के अगर सेकेंड या थर्ड प्रेगनेंसीज होती है तो उसमें भी उन्हें Diabetes होने का खतरा या आगे चलकर टाइप टू Diabetes होने का खतरा भी बढ़ जाता है। तो दोस्तों, pregnancy के दौरान बहुत ज़रूरी है कि हम रेगुलरली डॉक्टर के पास जाए, रेगुलर हमारे हेल्थ चेकअप्स कराते रहे, क्योंकि अगर समय पर ऐसी कुछ चीज़ें या ऐसी कुछ बीमारी होती है और जिसका हम निदान कर ले और जिसे हम कंट्रोल कर ले तो हमारे pregnancy के कॉम्प्लिकेशंस को टाला जा सकता है। और इसी तरह pregnancy के बाद भी ध्यान रखें कि एक बार आपको Diabetes हो चुकी है तो आप pregnancy के बाद सतर्क रहें, अपना वज़न कंट्रोल में रखें, डाइट कंट्रोल में रखें, ताकि आगे जाके आपको टाइप टू Diabetes जो होने का धोखा है वो कम से कम रहे। और इसी तरह आपको अगर किसी भी प्रश्न का और उत्तर चाहिए तो आप हमें कमेंट ज़रूर करें। Thank you.